प्रिवार जनों के बीश आया हूँ एक बड़ी प्यारी सी उक्ति है इती विदा पुनर मिलनाय इसका अर्थ भी उतना ही प्यारा है मैं विदा लेता हूँ फिर मिलने के लिए इसी भाव से मैंने फरवरी में आपसे कहा था कि चुनाव नतीजों के बाद फिर मिलूँगा और आज मन की बात के साथ मैं आपके बीच फिर हाजिर हूँ उम्मीद है आप सब अच्छे होगे घर में सब का स्वास्त अच्छा होगा और अब तो मौनसुन भी आ गया है और जब मौनसुन आता है तो मन भी आनदित हो जाता है आज से फिर एक बार हम मन की बात में ऐसे देशवास्यों की चर्चा करेंगे जो अपने कामों से समाज में देश में बड़लाव ला रहे हैं हम चर्चा करेंगे हमारी समरुद्ध सांसकूर्ति की गवरोशाली इतिहास की और विक्सिद भारत के प्रयास की साथियों फरवरी से लेकर अब तक जब भी महिने का आखरी रववार आने को होता था तब मुझे आपसे इस समवात की बहुत कमी महसूस होती थी लेकिन मुझे ये देखकर बहुत अच्छा भी लगा कि इन महनों में आप लोगों ने मुझे लाखों संदेश भेजे मन की बात रेडियो प्रोग्राम भले ही कुछ महने बंद रहा हो लेकिन मन की बात का जो स्पिरीट है देश में समाज में हर दिन अच्छे काम निश्वार्थ भावना से किये गए काम समाज पर पॉजिटिव असर डालने वाले काम निरंतर चलते रहे चुनाव की खबरों के बीच निश्चित रुप से मन को छू जाने वाली ऐसी खबरों पर आपका ध्यान गया होगा साथ्यों मैं आज देश वास्यों को धन्यवाद भी करता हूँ कि उन्होंने हमारे सम्विधान और देश की लोकतांत्रिक ववस्ताओं पर अपना अटूट विश्वास दोहराया है 24 का चुनाव दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव था दुनिया के किसी भी देश में इतना बड़ा चुनाव कभी नहीं हुआ जिसमें 65 करोड लोगों ने बोड डाले हैं मैं चुनाव आयोक और मतदान की प्रक्रिया से जुड़े हर व्यक्ति को इसके लिए बठाई देता मेरे प्यारे देश वास्यों आज 30 जून का यह दिन बहुती महत्वपूर्ण है इस दिन को हमारे आदिवासी भाई बहन हूल दिवस के रूप में मनाते हैं यह दिन बीर सिद्धो कानू के अदम्य साहत से जुड़ा है जिनोंने विदेशी सासकों के अत्याचार का पूर जोर विरोत किया था बीर सिद्धो कानू ने हजारो संथाली साथियों को एक जुड़ करके अंगरी जोका जी जान से मुकाबला किया और जानते हैं यह कब हुआ था यह हुआ था 1855 में यानि यह 1857 में भारत के प्रतम स्वतंत्रता संग्राम से भी दो साल पहले हुआ था तब जारखन के संथाल प्रगना में हमारे आदिवासी भाई भेहनों ने विदेशी सासकों के खिलाब हत्यार उठा लिया था हमारे संथाली भाई भेहनों पर अंग्रेजों ने बहुत सारे अत्याचार किये थे उन पर कई तरह के प्रतिबन भी लगा दिये थे इस संगर्स में अध्भुत विर्ता दिखाते हुए बीर सिध्धों और कानूं शहीद हो गए जार्खन की भूमी के इन अमर संभुतों का बलिदान आज भी देश वाच्छों को प्रेरित करता है जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेबा कुछ जमा भी बुलनतु नहीं